हाय फ्रेंड्स, मैं धर्मेंद्र अपने यूट्यूब चैनल amazing pathshala में आपका एक बार पुनः स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के प्रैक्टिस सेट नंबर दो के लेके आया हूं। यदि आपने इसके फर्स्ट पार्ट को नहीं देखा है तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों इसमें शामिल समस्त प्रश्न बेहद महत्वपूर्ण हैं और जो परीक्षाओं में पूछे गए हैं और आगामी परीक्षाओं में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो आइए दोस्तों बिना समय गंवाए आज के प्रैक्टिस सेट का शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों आज के प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न है, सीखने की प्रोजेक्ट विधि किस अवस्था के लिए उपयोगी है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है सीखने की प्रोजेक्ट विधि किस अवस्था के लिए उपयोगी है। इसके लिए आपके पास दोस्तों चार विकल्प है। ऑप्शन ए पूर्व बाल्यावस्था के लिए, ऑप्शन बी किशोरावस्था के लिए, ऑप्शन सी बाल्यावस्था के लिए या फिर ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी के लिए। तो बताइए दोस्तों सीखने की प्रोजेक्ट विधि किस अवस्था के लिए उपयोगी है? तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर दे दिया होगा। तो दोस्तों सीखने की जो प्रोजेक्ट विधि है वह पूर्व बाल्यावस्था, किशोरावस्था और बाल्यावस्था अर्थात तीनों अवस्थाओं के लिए उपयोगी है, अर्थात आपका ऑप्शन डी सही होगा। तो दोस्तों सीखने की प्रोजेक्ट विधि में क्रियाओं, अनुभवों और मौलिक चिंतन के द्वारा सीखने पे बल दिया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दूसरा, संज्ञानात्मक विकास का अर्थ है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है संज्ञानात्मक विकास का क्या अर्थ है। इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं, अभियोग्यता का विकास, बच्चे का विकास, शारीरिक कौशल का विकास या फिर व्यक्तिगत विकास। तो सोच के बताइए दोस्तों संज्ञानात्मक विकास का अर्थ क्या है। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर दे दिया होगा। तो दोस्तों संज्ञानात्मक विकास का जो अर्थ होता है वो होता है अभियोग्यता का विकास, अर्थात आपका ऑप्शन ए सही होगा। दोस्तों संज्ञानात्मक विकास जो कि पूछ लेता है का सिद्धांत किसने दिया है, तो दोस्तों संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जीन पियाजे महोदय ने दिया है। तो अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों आज के सीरीज का क्वेश्चन नंबर थर्ड, परिपक्वता का संबंध किससे है? जी हाँ दोस्तों, परिपक्वता का संबंध किससे है? इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं। ऑप्शन ए विकास से संबंधित है, ऑप्शन बी वृद्धि से, ऑप्शन सी सृजनात्मकता से या फिर ऑप्शन डी रुचि से। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर दे दिया होगा। तो दोस्तों परिपक्वता का संबंध विकास से होता है, तो अर्थात आपका प्रश्न नंबर तीन का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए विकास से। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर, जो कि है निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण अंतर्मुखी व्यक्तित्व का नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि दिए गए विकल्प में अंतर्मुखी व्यक्तित्व का कौन सा लक्षण या विशेषता नहीं है। तो दोस्तों इसके लिए आपके पास विकल्प है आत्मकेंद्रित, रूढ़िवादी, सामाजिकता या फिर दब्बूपन। तो बताइए दोस्तों। दोस्तों मुझे आशा है कि आप लोग उत्तर सोच लिए होंगे। तो दोस्तों प्रश्न नंबर चार का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन सी अर्थात सामाजिकता। जी हाँ दोस्तों, सामाजिकता जो कि एक बहिर्मुखी व्यक्तित्व का लक्षण होता है और जो शेष आपके ऑप्शन है आत्मकेंद्रित, रूढ़िवादी और दब्बूपन, ये सभी अंतर्मुखी व्यक्तित्व के लक्षण हैं। तो दोस्त अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव आज के टेस्ट सीरीज का, जो कि है निम्नलिखित में से जन्मजात अभिप्रेरक नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि दिए गए विकल्प में वह कौन सा विकल्प है जो अभिप्रेरक के अंतर्गत अर्थात जन्मजात अभिप्रेरक के अंतर्गत नहीं आता है। तो इसके लिए आपके पास विकल्प है दोस्तों चार, जो कि पहला है प्यास, दूसरा निद्रा, तीसरा भूख या फिर चौथा सुरक्षा। तो बताइए दोस्तों निम्नलिखित में से जन्मजात अभिप्रेरक के अंतर्गत नहीं आता है। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर दे दिया होगा। तो दोस्तों जन्मजात प्रेरक के अंतर्गत आपका प्यास, निद्रा, भूख ये सभी आते हैं, जबकि जो आपका ऑप्शन डी है सुरक्षा, ये जन्मजात प्रेरक के अंतर्गत नहीं आता है। अर्थात आपका क्वेश्चन नंबर फाइव का सही उत्तर होगा ऑप्शन डी अर्थात सुरक्षा। तो दोस्तों जन्मजात अभिप्रेरक के अंतर्गत भूख, प्यास, नींद और काम आते हैं। और दोस्तों जो अभिप्रेरक है उसको दो भागों में मैस्लो महोदय ने वर्गीकृत किया है, पहला जन्मजात प्रेरक और दूसरा अर्जित प्रेरक। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स, गिलफोर्ड के अनुसार श्रमिकों का प्रकार, सॉरी दोस्तों ये श्रमिकों नहीं होगा, यहाँ पे संवेगों का हो जाएगा। तो निम्न गिलफोर्ड के अनुसार संवेगों का प्रकार नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि जो ऑप्शन दिए गए हैं वो संवेग का प्रकार कौन सा नहीं है गिलफोर्ड के अनुसार। तो दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं, पहला प्राथमिक, दूसरा द्वितीयक, तीसरा कृत्रिम या फिर चौथा नवीन। तो बताइए दोस्तों। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर दे दिया होगा, मुझे ऐसी उम्मीद है। तो दोस्तों इसमें आपका सही उत्तर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन डी अर्थात नवीन। जी हाँ दोस्तों, जो नवीन दिया है वो आपका गिलफोर्ड के अनुसार संवेगों का प्रकार नहीं है, जबकि जो आपका प्राथमिक, द्वितीयक और कृत्रिम, ये तीन प्रकार के संवेगों को इन्होंने वर्गीकृत किया है। तो आपका ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन, <coughs> सॉरी दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन बच्चे के सामाजिक विकास को प्रभावित नहीं करता है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन बच्चे के सामाजिक विकास को प्रभावित नहीं करता है। तो इसके लिए आपके पास दोस्तों चार विकल्प हैं। पहला परिवार, दूसरा विद्यालय, तीसरा समुदाय, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, तो निम्नलिखित में से कौन बच्चे के सामाजिक विकास को प्रभावित नहीं करता है? तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। बहुत ही आसान दोस्तों ये प्रश्न था। तो इसका दोस्तों सेवन नंबर का जो आपका प्रश्न है इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, अर्थात इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों, परिवार, विद्यालय, समुदाय ये बच्चों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं, जबकि इस वजह से आपका ऑप्शन डी सही होगा। आगे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट, निम्न में से कौन सा सीखने की ओर संकेत नहीं करता है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा वह तर्क है या फिर कौन सी वह ऑप्शन है जो सीखने की ओर संकेत नहीं करता है। तो दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं, तर्क करना, प्रश्न पूछना, अनुकरण करना या फिर जांच पड़ताल करना। तो बताइए दोस्तों। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट का सही उत्तर होगा आपका प्रश्न पूछना। जी हाँ दोस्तों, प्रश्न पूछने से जो कि व्यक्ति या बच्चा जो होता है सीखने की ओर संकेत नहीं करता है, जबकि तर्क करना, अनुकरण करना या जांच पड़ताल करना ये सीखने की ओर संकेत करता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन, निगमन विधि का प्रयोग किस विषय को पढ़ाने के लिए किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि निगमन विधि के द्वारा किस विषय को पढ़ाने के लिए प्रयोग किया जाता है। दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प है, विज्ञान को, गणित को, सामाजिक विज्ञान को या फिर उपर्युक्त सभी को। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, अर्थात उपर्युक्त सभी। जी हाँ दोस्तों, निगमन विधि के द्वारा विज्ञान, गणित और सामाजिक विज्ञान को पढ़ाया जाता है। तो दोस्तों निगमन विधि के अंतर्गत सबसे पहले आ, नियम बताया जाता है, उसके बाद उसको हल करने के लिए कहा जाता है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर टेन जो कि है, हम करके सीखते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम करके सीखते हैं, यह किसने कहा है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, तो आपको बताना है हम करके सीखते हैं यह कथन किसका है। तो दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प है, डॉक्टर मेंस का, लोकम का, सिम्पसन का या फिर कॉल सैनिक का। तो बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस का सही उत्तर। दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, अर्थात सिम्पसन। जी हाँ दोस्तों, सिम्पसन महोदय ने ही कहा है हम करके सीखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इलेवन, शैशवावस्था मानव विकास की कौन सी अवस्था है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है शैशवावस्था मानव विकास की कौन सी अवस्था है। ऑप्शन आपके लिए चार हैं दोस्तों, प्रथम अवस्था, द्वितीय अवस्था, तृतीय अवस्था या फिर चतुर्थ अवस्था। बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही उत्तर। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही उत्तर होगा शैशवावस्था मानव विकास की प्रथम अवस्था है, अर्थात आपका ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, खिलौनों की आयु किस अवस्था को कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है खिलौनों की आयु किस अवस्था को कहा जाता है। बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्न है जो परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं। तो बताइए दोस्तों, इसके लिए आपके पास चार विकल्प है, पूर्व बाल्यावस्था को, उत्तर बाल्यावस्था को, शैशवावस्था को या फिर उपर्युक्त सभी को। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही उत्तर होगा आपका पूर्व बाल्यावस्था। जी हाँ दोस्तों, पूर्व बाल्यावस्था को हम खिलौनों की आयु कहते हैं, अर्थात पूर्व बाल्यावस्था को हम शैशवावस्था भी कह सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जो कि है निम्नलिखित में से कौन सा वंशानुक्रम का नियम नहीं है? जी हाँ, आपको बताना है कि दिए गए विकल्प में वह कौन सा विकल्प है जो वंशानुक्रम का नियम नहीं है। तो इसके लिए आपके पास विकल्प है दोस्तों चार। पहला है समानता का नियम, दूसरा भिन्नता का नियम, तीसरा आपका है प्रत्यागमन का नियम और चौथा है दोस्तों अभिप्रेरणा का नियम। तो बताइए दोस्तों आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही उत्तर क्या होगा? तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर दे दिया होगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी, अर्थात अभिप्रेरणा का नियम। जी हाँ दोस्तों, जो अभिप्रेरणा का नियम है वह वंशानुक्रम के नियम के अंतर्गत नहीं आता है, जबकि आपके जो शेष ऑप्शन है समानता का नियम, भिन्नता का नियम और प्रत्यागमन का नियम, ये तीनों ही नियम दोस्तों वंशानुक्रम के नियम के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में से कौन सा पिछड़ेपन का कारण नहीं है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि दिए गए विकल्प में वो कौन सा विकल्प है जो पिछड़ेपन का कारण नहीं है। तो दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प है। पहला सामान्य बुद्धि का अभाव, दूसरा शारीरिक दोष, तीसरा विशिष्ट पिछड़ापन या फिर चौथा स्वस्थ वातावरण। तो बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर दे दिया होगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी, अर्थात स्वस्थ वातावरण। जी हाँ दोस्तों, स्वस्थ वातावरण पिछड़ेपन का कारण नहीं होता है, बल्कि सामान्य बुद्धि का अभाव, शारीरिक दोष और विशिष्ट पिछड़ापन पिछड़ेपन के कारण के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। डिसलेक्सिया का संबंध किससे है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि डिसलेक्सिया का संबंध किससे है। तो दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं। पहला मानसिक अक्षमता से, दूसरा लेखन अक्षमता से, <clears throat> या फिर ऑप्शन सी पढ़ने की अक्षमता से, या फिर ऑप्शन डी शारीरिक अक्षमता से। बताइए दोस्तों डिसलेक्सिया का संबंध किससे है? तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। तो दोस्तों डिसलेक्सिया का संबंध जो कि पढ़ने की अक्षमता से होता है। जी हाँ दोस्तों, जब पढ़ने में समस्या आती है तो उस स्थिति को हम डिसलेक्सिया कहते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो कि है कक्षा एक और दो के बच्चे सीखते हैं। जी हाँ दोस्तों, बताना है कक्षा एक और दो के बच्चे किस प्रकार शीघ्रता या जल्दी से सीखते हैं। तो इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं। अमूर्त अनुभवों से शीघ्र सीखते हैं, मूर्त अनुभवों से शीघ्र सीखते हैं, पढ़कर शीघ्र सीखते हैं या फिर लिखकर शीघ्र सीखते हैं। तो बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सही उत्तर। तो दोस्तों आप लोगों ने चुन लिया होगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन बी, अर्थात जो कक्षा एक और दो के बच्चे होते हैं वह मूर्त अनुभवों से शीघ्र सीखते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह, सीखने की प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका किस प्रकार होनी चाहिए? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है सीखने की प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका किस प्रकार की या कैसी होनी चाहिए। तो दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं, सुगमकर्ता की, अनुदेशनकर्ता की, प्रशिक्षक की या फिर नियंत्रणकर्ता की। तो बताइए दोस्तों। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन ए, अर्थात सुगमकर्ता की। जी हाँ दोस्तों, सीखने की प्रक्रिया में जो शिक्षक की भूमिका वह एक सुगमकर्ता की हैसियत से होनी चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट्टीन जो कि है एक सोलह वर्षीय बच्चा जिसकी बुद्धि लब्धि परीक्षण में उसने पचहत्तर अंक प्राप्त करता है, उसकी मानसिक आयु कितनी वर्ष होगी? जी हाँ दोस्तों, प्रश्न है सोलह वर्षीय बच्चा बुद्धि लब्धि परीक्षण में पचहत्तर अंक प्राप्त करता है तो उसकी मानसिक आयु कितनी होगी? तो दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं, आठ वर्ष, चौदह वर्ष, पंद्रह वर्ष या बारह वर्ष। तो बताइए दोस्तों। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट्टीन का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी, अर्थात बारह वर्ष। जी हाँ दोस्तों, ये आपका दिया गया जो प्रश्न है इसका सही उत्तर होगा बारह वर्ष। दोस्तों जो टर्मन महोदय हैं उन्होंने उन्नीस सौ सोलह में एक सूत्र दिया जिसे हम आईक्यू कहते हैं या बुद्धि लब्धि का सूत्र कहते हैं। तो दोस्तों बुद्धि लब्धि का सूत्र जो होता है आपका आ, आ, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु गुणा सौ। तो उस सूत्र पे आप इसको दोस्तों रखोगे तो सॉल्व करेंगे तो आपका बारह वर्ष आएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है जो कि भाषा विकास खाली स्थान है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है भाषा विकास क्या है। तो इसके लिए आपके पास दोस्तों चार विकल्प हैं। पहला मात्रात्मक विकास, गुणात्मक विकास, कुछ सीमा तक अमापनी या फिर मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों।
तो बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19 का सही उत्तर। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा, मुझे ऐसी उम्मीद है। तो दोस्तों भाषा विकास जो कि एक मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों है, तो अर्थात आपका ऑप्शन डी सही होगा। अगला प्रश्न दोस्तों क्वेश्चन नंबर बीसवां जो कि है विकास खाली स्थान से खाली स्थान की ओर बढ़ता है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है जो विकास होता है उसका क्रम क्या होता है, अर्थात वो किधर से किधर की तरफ बढ़ता है। तो दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं। पहला सामान्य से विशिष्ट की ओर, दूसरा जटिल से कठिन की ओर, तीसरा विशिष्ट से सामान्य की ओर, या फिर चौथा साधारण से आसान की ओर। तो बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 20 का सही उत्तर। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा, तो मुझे ऐसी उम्मीद है। तो दोस्तों विकास का जो क्रम होता है वह सामान्य से विशिष्ट की तरफ चलता है, अर्थात आपका ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21 आज के सीरीज का। तो दोस्तों जो कि है शैशवावस्था की अवधि होती है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि शैशवावस्था की अवधि कितनी होती है। तो इसके लिए आपके पास चार विकल्प है दोस्तों। ऑप्शन ए जन्म से एक वर्ष तक, ऑप्शन बी जन्म से दो वर्ष तक, ऑप्शन सी जन्म से तीन वर्ष तक, या फिर ऑप्शन डी जन्म से सॉरी दोस्तों दो से तीन वर्ष तक आपको बताना है। बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21 का सही उत्तर। दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। तो जो दोस्तों शैशवावस्था की जो अवधि होती है वह जन्म से दो वर्ष तक होती है, अर्थात आपका ऑप्शन बी सही होगा। अगला प्रश्न दोस्तों आज के सीरीज का जो कि है लेव वाइगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण क्या है। जी हाँ दोस्तों, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण क्या है। तो इसके लिए आपके पास चार विकल्प, संतुलन, सामाजिक अन्योन्य क्रिया, सामाजिक प्रारूप का समायोजन, उद्दीपन अनुक्रिया युग्मन। बताइए दोस्तों। तो दोस्तों आप लोगों ने चुन लिया होगा उत्तर इसका सही। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 22 का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन बी, अर्थात सामाजिक अन्योन्य क्रिया। जी हाँ दोस्तों, जो वाइगोत्स्की महोदय हैं जो कि एक रूसी वैज्ञानिक थे और इन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत दिया है। अगला प्रश्न दोस्तों क्वेश्चन नंबर 23 जो कि है बच्चों के बौद्धिक विकास के चार सुस्पष्ट स्तरों को पहचाना गया था। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि बच्चों के बौद्धिक विकास के चार सुस्पष्ट स्तर जो थे वो किसने पहचाना था या किस मनोवैज्ञानिक ने पहचाना था। इसके लिए आपके पास चार विकल्प है दोस्तों। पहला कोहलबर्ग द्वारा, एरिक्सन द्वारा, स्किनर द्वारा या फिर जीन पियाजे द्वारा। बताइए दोस्तों।
दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 23 अर्थात 23 का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी अर्थात जीन पियाजे द्वारा। जी हाँ दोस्तों, जीन पियाजे जो कि एक स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे, और इन्होंने बौद्धिक विकास के चार सुस्पष्ट स्तरों को पहचाना है। तो दोस्तों वो चारों अवस्थाएं हैं आपका पहला संवेदी पेशी अवस्था, दूसरा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तीसरा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और चौथा औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 24 जो कि है परिवार एक साधन है। जी हाँ दोस्तों, बताना है कि परिवार एक साधन है कैसा? अनौपचारिक शिक्षा का, औपचारिक शिक्षा का, गैर औपचारिक शिक्षा का या दूरस्थ शिक्षा का। तो बताइए दोस्तों परिवार कैसा साधन है। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए अर्थात अनौपचारिक शिक्षा का। जी हाँ दोस्तों, परिवार एक अनौपचारिक शिक्षा का साधन है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 25, शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि कौन है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि शैशवावस्था के लिए सबसे उत्तम शिक्षण विधि कौन सी होती है। इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं, मॉन्टेसरी विधि, खेल विधि, किंडरगार्टन विधि अथवा उपर्युक्त सभी। तो बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 25 का सही उत्तर। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। तो दोस्तों शैशवावस्था के लिए जो उत्तम शिक्षण विधि होती है वो मॉन्टेसरी विधि, खेल विधि और किंडरगार्टन अर्थात तीनों विधियां उपयुक्त होती हैं। तो अर्थात आपका ऑप्शन डी सही होगा, उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न दोस्तों क्वेश्चन नंबर 26, किस मनोवैज्ञानिक ने सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का प्रयोग किया? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है किस मनोवैज्ञानिक ने सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का प्रयोग किया था। तो दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं। पहला विलियम जेम्स ने, दूसरा स्किनर ने, तीसरा बार्टलैंड ने या फिर चौथा एबिंगहॉस ने। तो बताइए दोस्तों। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 26 का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी अर्थात एबिंगहॉस ने। जी हाँ दोस्तों, एबिंगहॉस महोदय ने ही सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का प्रयोग किया था, अर्थात ऑप्शन डी सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 27, अंतर्दृष्टि सूझ द्वारा। जी हाँ दोस्तों, अंतर्दृष्टि सिद्धांत या सूझ का सिद्धांत के द्वारा कोहलर ने प्रयोग किया था। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि कोहलर महोदय ने अंतर्दृष्टि सूझ का जो सिद्धांत दिया था उन्होंने प्रयोग किस पर किया था, इसको आपको बताना है। तो दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं, कुत्ते पर किया था, वनवानुष पर किया था, बिल्ली पे या फिर चूहे पे। तो बताइए दोस्तों कोहलर ने अपना प्रयोग किस पर किया था।
तो दोस्तों आप लोगों ने बता दिया होगा, हमें ऐसा उम्मीद है आप लोगों से। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन बी अर्थात वन मानुष पर। जी हाँ दोस्तों, कोहलर महोदय जो कि एक जर्मन वैज्ञानिक थे और जिन्होंने एक चिंपैंजी अर्थात जिसका नाम सुल्तान था उस पर किया था। और दोस्तों इनके अंतर्दृष्टि या सूच के सिद्धांत को हम गेस्टाल्ट का सिद्धांत भी कहते हैं। और दोस्तों गेस्टाल्ट जो कि एक जर्मन भाषा का शब्द है और जिसका अर्थ होता है पूर्णाकार या फिर समग्रता होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, अधिगम में डॉट डॉट ने प्रभाव का नियम दिया था। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है अधिगम में प्रभाव का नियम किस मनोवैज्ञानिक ने दिया था। दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं, पावलोव ने, स्किनर ने, वाटसन ने या फिर थॉर्नडाइक ने। तो बताइए दोस्तों प्रभाव का नियम किसने दिया था। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर चुन लिया होगा। तो दोस्तों प्रभाव का नियम थॉर्नडाइक महोदय ने दिया था, जो एक अमेरिका के वैज्ञानिक थे। और इन्होंने दोस्तों सीखने के तीन मुख्य नियम बताए हैं, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम। और इन्होंने दोस्तों सीखने के पांच गौण भी नियम बताए। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था। जी हाँ दोस्तों, क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था। दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं, पहला पावलोव ने, स्किनर ने, कोहलर ने या फिर थॉर्नडाइक ने। तो बताइए दोस्तों। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर बता दिया होगा। तो दोस्तों क्रिया प्रसूत अनुकूलन का सिद्धांत का प्रतिपादन स्किनर महोदय ने किया था, अर्थात आपका ऑप्शन बी सही होगा। तो दोस्तों स्किनर महोदय जो कि एक अमेरिकी वैज्ञानिक थे और इन्होंने चूहे पर अपना प्रयोग किया था। तो दोस्तों आज की सीरीज का हमारा आखिरी प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक सृजनात्मक बालक की विशेषता नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि दिए गए विकल्प में वह कौन सा ऑप्शन है जिसमें सृजनात्मक बालक की विशेषता नहीं आती है, नहीं होता है। तो दोस्तों इसके लिए आपके पास चार विकल्प हैं, पहला रोमांचकारी, दूसरा उत्सुक, तीसरा स्वतंत्र या फिर चौथा कठोर। तो दोस्तों आप लोगों ने उत्तर दे दिया होगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी अर्थात कठोर। जी हाँ दोस्तों, जो सृजनात्मक बालक होते हैं उनमें रोमांचकारी, उत्सुकता, स्वतंत्रता के लक्षण होते हैं, विशेषताएं होती हैं, जबकि कठोरता नहीं होती है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से संबंधित तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों पर डिस्कशन किया है। तो दोस्तों आप अपना स्कोर ज़रूर बताएं कि आप तीस प्रश्नों में से कितना सही किए हैं। और दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो थैंक यू दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।